हलो एवरीबडी दिस इस दिग्राश सिंग राजपूत वेलकम टू दा सोशल प्रेंज स्वागत आप सभी का बेसिक्स ऑफ जोग्रफी के लेक्चर नमबर टू में जहां पर हम लोग बात करने वाले हैं समुद्र की और महाजवीपो की क्या है कहानी वह सुमझो पिछले वीडियो में जो हमारा लेक्चर नमर वन था जिसमें मैंने आपको क्या बता है बेसिक्स ऑफ जोग्रफी ओरिजिन ऑफ अर्थ त्योरीज सुलार सिस्टम इन सारी सिटों के बारे में अब देखो पॉइंट है ना मैं यह आपको अलग-अलग पार्ट्स में देते चल रहा हूं शुरुवात में यह शायद हो सकता है चार-पांच लक्षर आपको ऐसे मि फेले रेंगता है फिर गुटनों पर फिर पेर फेंखड़ा होता है तो वो प्रोसेस नहीं पिछले क्या पड़ा था पिछले की से औरिजिनेट हुआ अलग-अलग थोरी इस क्या दे गई है उर्थ ऑरिजिनेट हुआ होने से पहले पिशा कि हमने निदों कि पूरा का पू और उस Milky Way galaxy में बहुत सारे planet है उन बहुत सारे planet में हमारा एक planet है Earth बढ़ाई अर्थ हो यह एकिरफ हूं तो ourth हमने आ आ आ अर्थ आया तो और बना कैसे और आप सुमने जैसे देखा कि 86 dividis के दीरे-दीरे क्लीव ऊब क्या देखेंगे तो तो कुलिंग डाउने के बाद में एट्मॉस्फेर बना लिथास्फेर बना एट्मॉस्फेर बना हैड्रोस्फेर बना फिर उसके उपर लाइफ आई यह सारी चीज है पिछले लेक्चर में आपको टच अप दिया था ठीक है इसको और रिटेल में आगे पढ़ेंगा अभी सि चलो यहां देखो जैसे अगर आप देखोगी कि हमारी प्रत्वी है इसका रोटेशन रेवल्यूशन सन के चक्कर और उसका इंपक्ट यह सब आगे पढ़ेंगे सबसेक्वेंट लेकिन अभी के लिए इतना समझें कि अगर आप एक ग्लोब देखोगे तो आपको दो चीज जैसे फोण ऐग्जांपल अ आपको एक एग्जांपल दो बड़ा सीधा सा और शेटीग सा तो इस एक्जांपल से असोसियट करोगे है आप क्या देखो कि अगर मान लो हम अरत को गोल एक ग्लोब की तरह देखते हैं ठीक है अगर यह हमारा अरत एक गोल ग्लोब है आगर गोल हें इस तरह से गोल है तो अगर मैं यह थ्रीडी अर्थ का बॉल जो है इस इस इसे इस इस तो इस घॉनयायक कर दिया है तो यह धशुत सतया हो बात्त बार तो यह यहां जो पॉइंट दिख रहा है और यहां जो पॉइंट दिख रहा है आपको Pacific Ocean Pacific Ocean यह दोनों ऐसे जुड़े हुआ है Globe पे अगर दिखा जाए ठीक है यह 3D structure हो गया कि यहां तीनों तरफ से देखने को मिल रहा है इसको अगर आप क्या करोगे 2D में इस तरह से map पे represent कर दोगे तो अर्थ कुछ आपको ऐसा दिखेगा अर्थ कुछ ऐसा दिखेगा और उसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है कि एक हिस्सा जो दिख रहा है आपको यह जो भी color है light color ठीक है तो यह light color मतलब यह ocean वाला पार्ट और उस पे कहीं कहीं जमीन है कहीं कहीं जमीन है तो अब यह जो पूरा ओशियन है ठीक है यह पूरा का पूरा जो ओशियन है यह जो महासागर है तो यह आपस में जुड़वे दिख रहे हैं यहां से पानी मिल गया यहां से पानी मिल गया तो पानी पूरा मिला हुआ दिख रहे हैं और बीच में कहीं बहुत basic में एकदम decode करके बताते चलूँगा, अभी सिर्फ इतना समझो oceans और continents, तो अगर हम अर्थ को देखें, तो एक example देता हूँ मैं चलो आपको, ठीके, एक दिन क्या हुआ ब्रह्मा जी को गुसा आई, अब गुसा ही तो उन्हें क्या करा कि पूरे अर्थ का पानी लिए आओगा, तो कैसा दिखेंगा अर्थ, यह जो पार्ट उठा हुआ आपको दिख रहा है, यह जो पार्ट आपको अर्थ पर उठा हुआ दिख रहा है, यह आज के continent है, लेकिन अगर पानी खीश लोगे तो पानी की नीचे भी तो कहीं जमीन होगी, तो पानी के नीचे लिए जमीन होगी, तो वो आले पार्ट पर पानी भर गया है, तो वो क्या होता है, पानी भर गया है, उस पार्ट पर तो वो ओशेन की तरह रिखता है, एक्जामपल से असोसियेट करो, बारिश, बारिश के दिनों में, जैसे रोड है, तो रोड के उपर जब बारिश होती तो यहां रोड देखेगा यहां रोड दिखेगा लेकिन यहां पिशुंकर पानी क्यों देख रहा है यहुदा इस वहं है एक solid ball है लेकिन वो बॉल पर क्या है आपको जहां depressions होंगे एक्जामपल एक और अब यह चहरा है इस चहरा पर जैसे अगर आप देखोगे तो यह जो डिप्रेशन है आपके गड़े जो होगे इनके अंदर पानी फिल हो जाए इनके अंदर पानी फिल हो जाए नाक आपको पानी बर जाने के कारण वो क्यासा दिखता है पानी बर जाने के कारण वो ओशें की तरह दिखता है सिंपल ठीके नीचे उसमें भी क्या है उसमें नीचे जैसे अगर आप देखोगे तो जमीन तो आएगी ना जमीन तो उसमें भी नीचे आना फिर वही बात करोगे अगर अर्थ से, मतलब कॉंटिनेंट से तो कॉंटिनेंट क्या है कि वो भी जमीन का हिस्स है पर थोड़ा एलिवेटेड है, उठा हुआ है और इस करण क्या होता है, इस करण वो हमें कॉंटिनेंट की तरह दिखता है, अब कनेक्ट करो, एक बच्पन से एक मिथ सुनते आए होंगे क्या, कि global warming होगी, तो glaciers हो पिगल जाएंगे, glaciers पिगल जाएंगे, तो हम डूब जाएंगे, कुछ बच्चे कनेक्ट नहीं कर पाते, कैसे डूब जाएंगे, तो ऐसे डूबेंगे, क्या होगा कि अगर glaciers मानलो यहाँ पे पहार की तरह है, और वो पिगलेंगे, तो पानी बढ़ेगा, तो वो डूबती चले जाएंगे, तो वो डूबती चले जाएंगे, तो इस तरह से क्या होगा कि glaciers अगर मेल्ट होंगे, तो वो समुदर में पानी बढ़ाएंगे, और जो coastal areas है, islands है, वो डूबते चले जाएंगे, यह कहानी होती है, खेर मैं बहुत दूर तक ले गए आपको, point इतना था, क्या कि अर्थ पे एक पार्ट जो elevated है, वो land के form में दिख रहा और एक पार्ट जो elevated नहीं है, उसमें पानी भर गया है, तो पानी भर गया तो वो oceans बन गया है, ठीक है, महासागर और महादवीब, ठीक है, oceans and continents, आप आजाओ, क्या, तेखो, क एक relative positioning समझ में आ जाएगी, एक relative positioning समझ में आ जाएगी, तो उससे आगे की चीज़े connect करना और आसान हो जाएगी, जैसे next वीडियो में हम latitude, longitude, यही सारी चीज़े पढ़ेंगे, इनको बहुत अच्छे से, ठीक है, तो अभी आप क्या समझ लो, basics, कौन-कौन से ocean से, कौन-क अमेरिका कहा जाता, एक South America दिख रहा है आपको, एक ग्रीन कलर में पूरा का पूरा एशिया दिख रहा है, एक यलो कलर में यूरोप दिख रहा है, और एक यहाँ पे Australia के नाम का continent दिख रहा होगा, ध्यान रखना ये क्या है, globe है, globe है in the sense कि इस तरह से goal है, ठीक है, किस तर से pictorial representation दिख रहा हो, बाकी ये goal है, अगर इंडिया यहाँ है, तो इंडिया के गोलाई में पीछे की तरफ North America है, ठीक है, और यह यहाँ Pacific Ocean और यह Pacific Ocean जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो आप यह मत सूच ना कि यह वाला point और यह वाला point दुनिया का सबसे दूर का point होगा, यह सबसे पास का point हो जाएगा, क्यों? क्योंकि यही North America के बाजू में क्या है, North America के बाजू में हाँ, जिसे आप देखो गए तो यह Japan वगरा, यह सब आगे, ठीक है, चलो, coming back to this, तो साथ continent है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथवा का है, तो साथवा नीचे अगर आओग पर खोदों के तो जमीन ही मिलेगी, ठीक है, untapped continent, population wise देखोगे तो सबसे बड़ा continent कौन सा है, population wise एशिया है, इसी में चाइना है, इसी में इंडिया, इसी में पाकिस्तान है, यह तीन देश नहीं दुनिया के आदी population बिठा के रखी, आदी से जादा, ठीक है, तो population wise सबसे चोटा continent, मतला population wise सबसे चोटा continent यहां लोग रही नहीं रहे, गिंती कि एक कुछ 150 लोग रहते होंगे, वो भी researchers है, वो अंतार्टिका में रहते हैं, ठीक है, population wise सबसे चोटा, area wise तो बहुत बड़ा है, लेकिन population wise सबसे चोटा है, ठीक है, अब आते हैं किस चीज़ पे, अब बाते हैं हम, area wise, area wise आपको clearly देखने को मिल रहा होगा, क्या, कि Asia, Asia प्मान ही नहीं रहा है, population में भी सबसे बड़ा, area में सबसे बड़ा, तो first number पे Asia है, second number पे Asia से ही जुड़ा होग यह अफरिका है, third number पे आप देखोगे तो North America है, ठीक है, fourth number पे है तो South America है, fifth number पे जो continent आत पे टम्स में अगर बात की जाए, तो देखो, Asia सबसे बड़ा, फिर उसके बाद में अफरिका, और यह मतलब यह ऐसे continent, population wise भी जैसे देखो कि Asia सबसे बड़ा continent है, population wise भी Asia हर चीज में आगे बढ़ रहा है, population में भी area भी ठीक है, तो Asia, Africa, North America, South America, फिर उसके बाद में continent, और Australia ऐसा continent भी है, जिसे मतलब ओशियाना के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि पपवा, घुआना, यह सारी countries भी ऑस्ट्रेलिया में आती है, तो नॉर्मली ऑस्ट्रेलिया क्योंकि एक बड़ा country है, तो उस continent को ही ऑस्ट्रेलिया बोल दिया जाता है, बाकि इस continent continent का लिट्रल जो क्या सकते हैं, नेमिंग है, वो ओशियाना के नाम से, ठीक है, उस continent को क्या कहा जाएगा, उसका कारण भी है, कारण बड़ा सिंपल सा है, कि यह continent जो है, तो मतलब यह continent जो है, तो मेजर पार्ट इस continent का जैसे जो है, तो ओशियान के नंदर में डूबा तो सबसे पहले कौन डूबेगा पता है तुम्हें, सबसे पहले डूबेगा है यूरोप, क्योंकि यूरोप जो है तो यूरोप की हाइट वाटर लेबल से बहुत जादा नहीं है, सबसे कम अगर हाइट है वाटर लेबल से किसी की तो वह है यूरोप की, तो सबसे पहले य यह चीज आती है Oceans, again Oceans को समझना, Oceans में आपको देखो Oceans है कौन कौन से, साथ है उनके पाच है उनके साथ बना दीए जाते हैं, पाच के साथ कैसे बना दीए जाते हैं, ऐसा नहिता कि पाच चॉकलेट है, अब साथ बच्चे आगा तो मम्मी कहा करती है, एक में से दो तो द पैसफीप कोशियन पैसफीप कोशन नमबर वन पैसफीप कोशन नमबर टू तो यह एक ही क्या बता है मैंने कि अगर जैसे यह जोड़ दिया जाहे माद लो टूडी स्ट्रक्चर है तो यह जो पैसफीप कोशन यह ऑसको क्या कर दोंगे अगर वह क्या हो जाएगा तो तो आपको आपको देखने को मिलेगा है कि एक पैसिज इंशें यहां और यहां होगे तो वह आपस में कैसे जुड़े हुए हैं ठीके लेकिन इसको ठूळी में जब आप लाए हो तो आपको अलग अलग दिख रहे हैं तो एक ओशियन सबसे बड़ा हो गया Pacific Ocean आपका यह Pacific Ocean यहां से यहां तो फैला हुआ बहुत बड़ा Pacific Ocean लार्जेस्ट ओशियन ठीके तो पहला कौन से हो गया Pacific Ocean Pacific Ocean के बाद में Atlantic Ocean यह Atlantic Ocean को याद रखने के अच्छी टेकनिक है साप की तरह फैला हुआ है इंफेक्ट Atlantic Ocean में एक डूबी हुई रिज है ओशियानिक रिज मिड एट्लांटिक रिज कहा जाता है परवत की श्रंकला है वालकनी के रप्शन हो रहा है लेकिन वह वालकनों समुद्र के अंदर फूट रहे तो इसकारण से डूबा हुआ पहाल की इसी श्रंकला है साप की त आती हुई तो यह Atlantic Ocean हो गया ठीक है तो पी ए फिर उसके आद में आई आई मतलब क्या हो गया आई मतलब यह इंडियन ओशियन देखो आपने छोटी क्लास पड़ा होगा कि इंडियन पेंसुला जो है वह प्रोट्यूट करता है इंडियन ओशियन में दस इस तो पहला उस्टिफिक ऊशियन दूसरा ऊशियन ए ट्लांटिक ऊशियन सीक्वेंज में चलते हैं थीसरा ऋकी इन्डिया Northeastries पीए आई अब पी ए आई इसके बाद में एस और एक रखुडू तो पैसा ही पैसा होगा पाबव वह होगया सथ्वाशियन शदन ओशियन क्मीव है देखो तो यह जो नीचे का अट्लांटिक बोलता किया हमारी कुई इज्जत है कि नहीं हमें भी कुछ तो तो अंटार्टिका एक कॉंटिनेंट भी है और अंटार्टिका से जुड़ा हुआ जो समुद्र का हिस्सा है जो साउत में है जो कि क्या देखने को मिलेगा अच्छ तो उषय Charta को जोडे हुए सथन ऑ्षयं कैसे उड़ा हुए तो सदन ऑ्षयण पैसफिक ऊषएन का भी पानी ले रहा है सदन ऑ्सेन अट्लैंटिक ऊचन का भी पानी ले ध्यान रखना और देखो प्रकृती में जो भी है न उसकी बहुत significance है यह जो नीचे पूरा का पूरा खुला हुआ है न तो इस करान से क्या होता है पता है इस करान से जो ocean currents चलते हैं यह आगे पढ़ेंगे तो ocean currents चलते हैं तो एक ocean का पानी दूसरे ocean के पानी को influence करता है उससे हमारे weather उससे हमारी rainfall उससे दुनिया की हर चीज influence होती है ठीक है इस रियली इंट्रस्टिंग जोग्रफी लिटरली में आपको उता रहो जोग्रफी जो है तो अगर तुमने subject को जी लिया तो जीवन जीने का सार समझ आ जाएगा ठीक है just trying that only तो समझ में आया कि देखो आन्णिक ओशन इंडियन ओशन एसस तरन ऊशन और पांचनुनांबर का जो का सरी कोंटिनेंट बोल रहाँ आए इन टरमस आफ साइज वो है अट्लांटिक सॉरी आप्लांटिक ओशन अट्लांटिक तो सेकिंड हो गया एसे ऑठीक और आटिक ओशन कहा है यह आटीक ऊपर क मतब क्या देख रहे हैं आप क्या देख रहे हैं मिल रहे हैं कि महासागर हो गए ठीक है महासागर क्याद में सागर होते हैं जिन्हें सी कहा जाता है तो ओशियन सी बे गल्फ बहुत सारे कीवर्ड हैं इन सबको आगे धीरे-धीरे सबसेक्वेंटली डिकोड करते चलेंगे आपको बताते चलूगा क्या डिफरेंस इन समय मीनिंग बताते चलूगा लेकिन अबी क्लिये समझो जो बहुत बड़े पानी का कैसकते हैं कि पूरा का पूरा पानी का बहुत बड़ा जो तालाब तो छोटा शब्द हो गया ठीक है उसकी boundary define करने के लिए ताला बहुत छोटा शब्द हो गया तो जो कैसे लार्जेस्ट वाटर बॉडी जोन दी अर्थ हैं उन्हें क्या कहा जाएगा oceans महाद क्या सागर कहा जाएगा महा सागर तो पांच महा सागर है Pacific Ocean Atlantic Ocean Indian Ocean Southern Ocean और Arctic Ocean जो की ऊपर की तरफ North Pole में है वह Arctic Ocean हो गया तो यह पांच oceans हो गए पांच continent पांच ocean समझ में आया ocean और continent क्या है वह समझ में आया ठीक है सब में नीचे इसमें origin वगेरा समझ आगया अर्थ आगया तो अर्थ में continent और ocean क्या होते है वह समझ आगया अब हम आगे बढ़ेंगे कदम कहा अब हम latitudes longitudes इंसारी चीदों को समझेंगे टेलिग्राम चैनल की लिंक आपको description में मिल जाएगी टेलिग्राम चैनल जरूर से जाइन करेंगे तो कुछ भी नोट्स वगेरा जो भी रहेंगे वहाँ पर देता रहूंगा ठीक है तो I hope you guys enjoyed it अभी के लिए sign off करता हूं signing off with this together we can we will thank you thank you very much